सिरी रागव चड़ा, 40 मिनट्स 1-4 सर आज मैं सिर्फ 2 करोड दिल्ली वासियों के और से नहीं बलकि 135 करोड भारत वासियों के और से बोलने के लिए खड़ा हुआ हूँ सर इस से जादा समविधानिक गैर कानूनी कागस का टुकडा एक बिल के माध्यम से शायद ही आज से पहले कभी संसद भवन के भीतर लाया गया होगा और अपना वक्तविश शुरू करने से पहले मैं महाभारत के एक अंच का वर्नत करना चाहूँगा जिसे रामधारी सिंग दिनकर ने एक बहुती महत्पूंट कविता में लिखकर बताया है जिसमें भगवान श्री कृष्ण एक शांती दूत बंद के पांडवों की ओर से हस्तिना पूर जाते हैं शांती का परस्ताव लेकर कवी लिखते हैं मेत्री की रा बताने को सबको सुमर्ग पर लाने को दुर्योधन को समझाने को भीशन विद्वंच बचाने को भगवान हस्तिना पूराए पांडव का संदेशा लाए भगवान कहते हैं दो निया अगर तो आधा दो पर इसमें भी यदी बादा हो तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धर्ती तमाम हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर हसी न उड़ाएंगे पर दुर्योधन दुर्योधन वो भी दे न सका आशी समाज की ले न सका उल्टा हरी को बांधने चला जो असाध्य था उसे साधने चला जब नाश मनुच पर च्छाता है पहले विवेक मर जाता है इसमें दिल्ली बिल का साहर है सर हम नियाई कि गुवार लगाने आपके सामने आये हैं अपने हक मांगने आए हैं अपने हक से जादा मांगने नहीं आया सर मैं अपने वक्तव्य को थीन भाग में बांचता हूँ wesela कि यह बिल कैसे एक राजनेतिक धोका है possibil58 है दूसरा ये कैसे एक समविधानिक पाप है constitutional sin है और तीसरा कि ये administrative log jam यानि की प्रशासनिक गती रोध दिल्ली में कैसे पैदा कर देता है सर पहला राजनेतिक धोका ये कहानी है सर 1977 से लेकर 2015 की 40 लगभग 40 साल का लंभा संघर्श भारतिय जन्ता पार्टी ने दिल्ली में पूर्ण राज्य का दर्जा स्थापित करने के लिए किया 1977 में जब 3rd Metropolitan Council दिल्ली में था उसमें जन्ता पार्टी की सरकार थी उन्होंने मता पास करकर कहा कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा बनाएं लगातार पूर्ण राज्य की दर्जे की मांग करते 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 ये 1989 का लोगसभा का मैनिफेस्टों में बीजेपी का लाया ह लगातार ये लोग दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिलाने की मांग करते रहे करते रहे करते रहे यहां तक कि जब 1991 में कॉंगरस की सरकार ने दिल्ली में विधानसवा का गठन किया उससे भी ना परियाप्त मानते हुए लाल कृष्ण डवानी जी मदल लाल फुर कर आए कि ये भी दिल्ली के साथ नहाई नहीं है दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा मिलना चाहिए और हम इसके लिए आंदोलन चलाएंगे और लगातार इन लोगों ने संघर्ष किया आंदोलन किया सर 1998-1999 में फिर अपने मैनिफेस्टों में बीजेपी ने ये 1999 का मैनिफेस्टों है ये जारी करकर कहा कि हम दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा देंगे पेज नंबर 132 पॉइंट नंबर 31 वी विल गिफ फूर्ण स्टेटू टू डेली सर इन लोगों ने बड़ा अंदोलन चलाया संघर्ष किया सडकों पे लाठियां काई नजाने क्या क्या किया दिल्ली को पूर्ण राजिका दर्जा दिलाने के लिए और अंततह वो दिन आया जिस दिन वाजपाई सरकार और वाजपाई सरकार के उप्रधान मंतरी आदर्निय लाल कृष्ण अडवानी जी इस सदन के भीतर एक बिल लाए The Constitutional Amendment Bill 2003 जो दिल्ली को पून राजिका दर्जा देता है यह बेल अडवानी जी इस सदन के भीतर लाए और कहा कि दिल्ली को अधिकार देने की जरूरत है दिल्ली को पून राजिका दर्जा भाजपा दिलाएगी यह भी बात खतम नहीं होती सर इसके बाद 2013 के अपने मैनिफेस्टों में BGP ने का हम पून राजिका दर्जा देंगे इनकी जून 2013 में National Executive की मीटिंग हुई उसमें मता पास करकर का हम दिल्ली को पून राजिका दर्जा देंगे यह तक कि इनके सांसद इनके सांसद डॉक्टर हर्चवर्दन ने बयान दिया कि जब अधर्निये नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधान मंतरी बनेंगे हम दिल्ली को पून राजिका दर्जा देंगे यह इन समने सर लगातार बाते कहीं और दिल्ली को पून राजिका दर्जा दिलाने की मांग लगातार भारती जनता पार्टी दिल्ली वालों के सामने रखती रहे सर ये बिल सिरफ संविधान का और लोगपंतर का अपमान नहीं है ये बिल लाल कृष्ण अडवानी जी का, अटल भिहारी वाजपाई जी का, मदल लाल खुराना जी का, सुश्मा स्वराज जी का, अरून जेटली जी का, सब का अपमान करने का और उनके 40 साल के संधर्ष को मिट्टी में मिलाने का काम करता है सर, मैं मानिये ग्रह मंतरी जी का बयान लोकसभा में सुन रहा था उन्होंने कहा कि नहरू जी ने, पंडित नहरू ने ये बात रखी थी कि दिल्ली को पून राजी का दरजा नहीं मिलना चाहिए मैं मान्य ग्रह मंत्री जी से कहना चाहता हूं नहरुवादी मत बनिये अडवानी बनिये वाजपाई बनिये और दिली को पून्ड राज का दर्जा देने का आज आपके पास एथिहासिक मौका है दिली को पून्ड राज का दर्जा दीजे सर, इस बिल को लाने का असल कारण क्या है ये बिल क्यूं लाया गया है पिछले 25 साल में दिल्ली में 6 बार विधान सभा के चुनाव हो 6 के 6 चुनाव भारती जंता पार्टी बुरी तरीके से हारी यहां तक कि 2015 और 2020 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़े जनादेश की सरकार अर्विन केजरिवाल ने दिल्ली में बनाई क्योंकि ये पिछले 25 साल चुनाव नहीं जीत पाए और अर्विन केजरिवाल और राम आदमी पार्टी के आने के बाद ये जानते हैं कि अगले 25 साल भी ये लोग चुनाव नहीं जीत पाएंगे तो सरकार को नश्च करने का काम करें चाह ना रहेगी सरकार और ना रहेगा चुनावों का महत्व ना रहेगी ना रहेगा बास ना बजेगी बासूरी लेकिन मैं आज इस मन से भाजपा से अनुरोथ करूँगा कि कम से कम लालकृष नडवानी जी को नयाई दीजे कम से कम उनकी इच्छा पूरी करिए दिल्ली को पून राजी का दरजा दीजे सर मेरा दूसरा भाग कि कैसे ये बिल एक संबिधानिक पाफ है सर पहली चीज ये संबिधान ये कहता है और वाईवी चंद्रचूर साब का एक रॉय वर्सिस उन्यों ओफ इंडिया एक बड़ा महकपून लैंडमार्क जज्जमन्ट है जिसने कहा कि ओडिनेंस सिरफ आपात कालीन और विशम परिस्थितियों में लाई जाएंगे ऐसी कौनसी आपात कालीन और विशम परिस्थितियों आ गई कि आपको सुप्रीम कोट के फैसले को आठ दिन के बीतर बगलना पड़ गया दूसरा दूसरा सर दूसरा सर देखिये सर सर दूसरा सुप्रीम कोट दूसरा बिंदू ये सुप्रीम कोट का अपमान है सुप्रीम कोट के फैसले को आठ दिन के भीतर पांच जजों के सम्विधानिक पीट के सरसम्मती के फैसले को बदल के आज भारतिय जन्ता पार्टी ने एक मेसेज दिया है कि हम सुप्रीम कोट को भी चैलेंज करते हैं सुप्रीम कोट के फैस जो ordinance लाने की जो एक fetish इस सरकार ने देखी चाहे वो land acquisition बिल हो, चाहे वो farm बिल हो चाहे ED के director का extension हो जो ये सारी चीज़े ordinances के माध्यम से इनोंने करी थी इस बिल का हश्र भी वही होगा जो सारे पुराने बिलों का हुआ था Sir, third बिंदू कि कैसे ये बिल संगिय धांचे को erode करता है हमारा भारत का संविधान और सुप्रीम कोट का 2023 का 2018 का संविधानिक पीट का फैसला कहता है कि दिल्ली के पास एक unique federal identity है unique constitutional identity है और भारत का संविधान जो हमें संगिय धांचा देता है जो शक्तियां देता है उन शक्तियों को एंक्रोज करने का काम ये सरकार करती है हमसे अफसरशाही और तमाम शक्तियां छीन कर मैं आपको सुप्रीम कोट का वो एक वाक्य पढ़के सुनाना चाहूंगा the majority in the 2018 constitutional judge bench held that while the NCT of Delhi could not be accorded with the status of a state the concept of federalism is applicable to Delhi हम पूर्णाज नहीं हैं लेकिन फिर भी राज्य का दर्जा एक संग्य धांचे के परिपेख्ष में दिल्ली को मिलता है उसके बाद सर इन लोगों ने तो कमाली कर दिया आज बिना संभिधानिक संचोधन लाए संभिधान को बदल दिया मात्र एक Act of Parliament से जो आज तक शायद भारत के त्यास में कभी नहीं हुआ सर इसके बाद सर इसके बाद ये बिल Parliamentary Undermine करता है Principles of Collective Responsibility को भारत का संभिधान कहता है सर कि Permanent Executive और Political Executive मिल के Legislature के प्रती जवाब देही होंगे ये Principle of Collective Responsibility है इसमें से Permanent Executive यानि कि अफसर शाय को छीन कर ये पूरी तरीके से Collective Responsibility का Principle जिस पर सरकारे चलती है इस देश में उसे ध्वस्त करता है और आखरी बिंदू संभिधानिक अपराद का ये Triple Chain of Authority को तार-तार करता है सर Triple Chain of Accountability ये होती है कि अफसर शाय की जवाब देही मंत्री को मंत्री की जवाब देही Legislature को और Legislature की जवाब देही जनता को इसमें से अगर आप अफसर शाय हटा देते हो तो फिर जवाब देही की जो ये Triple Chain of Accountability के ध्वस्त हो जाती है तो ये काम करके सम्विधानिक अपराग एक प्रकार से सरकार ने किया है सर मेरा आखरी भाग ये कैसे एक Administrative हारा के रिए एक Administrative गतिरोत पैदा करता है ये कहता है सिरफ उपराजेपाली Transfer Posting करेंगे एक समीती के माध्यम से यानि कि अफसार अब मुख्यमंत्री के नहीं सुनेगा मंत्रियों के नहीं सुनेगा अगर आप दिल्ली में किसी के घर में बिजनी नहीं आरी पानी नहीं आरा किसी के बच्चे का स्कूल में दाखिला नहीं हो रहा तो वो उपराजेपाल के पास जाएगा से फैसले देने की तमाम शक्तियां आज तक उपरा जपाल और गवर्नर काउंसल आफ मिनिस्टर्स की एड एन एडवाइस से बाद दे थे लेकिन ये बिल उपरा जपाल को सूपर सीडिंग पावर देता है आगे सर ये बिल जितने भी ब्यूरोक्राट्स है उन्हें एक सुपारिटी कमिशन्स और कॉर्परेशन्स बनाने की तमाम गठन करने की न्यूक्ति करने की शक्तियां सारी की सारी केंदर सरकार को दे देता है यानि कि सरकार की चाबी एक परकार से केंदर सरकार को हाथ में पकड़ा देता है सर माननिय ग्रैममंतरी जी ने कहा था कि आमादमी पार्टी एक सुपारी सी जितनी पार्टी है सर ये वो स्पारी जितनी पार्टी है जो आजाद भारत के इतिहास का fast as growing political start-up कहलाती है ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने तीम बार भाजपा को दिल्ली में आराया और दो बार 2015 और 2020 में आजाद भारत के इतिहास की सबसे बड़ी जनाजेश की सरकार बनाई ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसने पंजाब में भाजपा को लगबग शुन्ने पर लाकर खड़ा कर दिया ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जो 10 साल में राष्टे पार्टी बनी ये वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसके 161 विधायत और 11 सांसद है वो सुपारी जितनी पार्टी है जिसका काम देखने के लिए First Lady of United States of America और United General के पूर प्रमुक बान की मून आते हैं सर, मैं आज अपने साथी जो आंधर प्रदेश और उडिसा की सरकार चलाते हुने कहना चाहूँगा आपकी जरूर कुछ मजबूरिया रही होगी जिसके चलते हैं आपने यह फैसला लिया इस सरकार के इस बिल का समर्थन करने में कुछ तो मजबूरिया रही होंगी युँओं कोई बेवफा नहीं होता लेकिन मैं आपको कहना चाहता हूं कि आग जब लगेगी तो बहुत दूर तक जाएगी रात इंदोरी साथ का एक बड़ा मतपून शेयर है अगर खिलाफ है होने दो जान थोड़ी है ये सब धुआ है आस्मान थोड़ी है लगेगी आग तो आएंगे कई घरजद में यहां सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है लेकिन जब आपके घर में आग लगेगी आमादनी पार्टी आपके साथ खड़ी होगी है मैं आपको विश्वाज दो लगता हूँ और सर मैंने अपनी बात शुरू करी थी महबारत के एक अंच्छते मैं समाप भी महबारत के एक अंच्छते करूँगा सर सर बीच कुरुक्षेतर के मैदान में जब युद प्रारम होने वाला था तो युदिष्टिर ने शंकनात करने से पहले एक घोशना करी और कहा कि ये धर्म धर्म की लड़ाई है मेरी सेना में खड़े मेरे पीछे जितने योद्धा है अगर उन्हें लगता है कि धर्म मेरे साथ नहीं कौरवों के साथ है तो मेरी सेना छोड़कर सामने वाली मेरी दुश्मन की सेना में जाकर खड़े हो जाएं उनकी ओर से युद करें और अगर कौरव सेना में कोई योदा है जिसे लगता है कि धर्न युधिश्टिर के साथ है पांडवों के साथ है तो आप कौरवों की सेना चोड़कर मेरी सेना में आईये मैं बहाएं फिला कर आपका स्वागत करूँगा उस समय कौरवों का एक भाई यूयुद्सू कौरव सेना छोड़कर पांडवों की ओर आया और पांडवों की ओर से यूद लड़ा मैं उसी बात का जिकर करते हूए आज इस सदन में बैठे तमाम सांसदों को कहना चाहता हूँ राज्य सबा कांसल अस्टेट्स है हम लोग कांसल उस्टेट से जहाँ जादा जिम्मेदारी बनती है राज्यों के हकों की अधिकारों की रक्षा करने की मैं मांग करता हूँ आज आप लोग पार्टी लाइन से उपर उठकर वेचार धारा से उपर उठकर संब्धान को बचाने के लिए लोगतंतर को बचाने के लिए इस बिल को हराईए आज ये इतना आज संब्धानिक और गैर कानूमी बिल अगर ये सफल हो गया तो हो सकता है आज के बाद आने वाले समय में ये लोग देश में चुना भी ना कराएं चुनावी प्रक्रिया को खतम करने से बहुत बार शुक्रिए